हेलो फ्रेंड्स, मैं हुसैन और आप देख रहे हैं mero tech. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं freeze में लगने वाले इलेक्ट्रिक कंट्रोल डिवाइस का नाम और उसका चेकिंग कैसे करते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स चलिए उसका नाम और उसका कनेक्शन कैसे करते हैं, सॉरी चेकिंग कैसे करते हैं, यानी हमारा वास्तव ये ख़राब है, किस अवस्था में ख़राब माना जाएगा और किस अवस्था में सही माना जाएगा, वो हम चेकिंग जानते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो पहले एक नंबर पे हमारा कंप्रेसर। कंप्रेसर ख़राब है या सही है कैसे चेकअप करेंगे ये जानेंगे। सबसे पहले हम मीटर को कंटिन्यूटी मोड पर सेट कर देंगे और कंप्रेसर मोटर का तीनों टर्मिनल पे हम कंटिन्यूटी चेक करेंगे। अगर तीनों टर्मिनल पे हमारा कंटिन्यूटी दिखा रहा है इस अवस्था में हम कंप्रेसर को सही मानेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, यदि हमारे कंप्रेसर को टर्मिनल पे कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है तो हमारा कंप्रेसर मोटर ख़राब माना जाता है। जी हाँ फ्रेंड्स, तो ऐसे करते हैं कंप्रेसर मोटर को चेकिंग, यानी ख़राब है या सही है जानते हैं। अगला है हमारा थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेट चेकअप करने के लिए सबसे पहले मोटर सॉरी मीटर को कंटिन्यूटी मोड पर सेट कर देते हैं। उसके बाद मीटर को दोनों फ्रॉग लेकर और थर्मोस्टेट के दोनों पिन पे हम चेक करते हैं। अगर कंटिन्यूटी दिखा रहा है तो हमारा थर्मोस्टेट सही माना जाता है। यदि हमारे कंटिन्यूटी अगर नहीं दिखा रहा है उस अवस्था में हम थर्मोस्टेट को गलत मानते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ऐसे करते हैं Thermostat ka checking. अगला है हमारा ओवरलोड यानी OLP। ओवरलोड को चेकअप करने के लिए मीटर को सबसे पहले कंटिन्यू मोड पर सेट कर देते हैं और मीटर का दोनों तार लेकर हम ओवरलोड के दोनों पिन पे, यानी एक जो कंप्रेसर में लगाते हैं और एक जो निकला होता है उस पर हम चेकअप करेंगे। यदि हमारा जो ओवरलोड में कंटिन्यूटी दिखाएगा तो हम जान जाएंगे कि हमारा ओवरलोड जो है सही है। अगर कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है तो उस अवस्था में हम ओवरलोड को ख़राब मानते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, ऐसे हम ओवरलोड को चेक करते हैं कि ख़राब है या सही है। अगला है हमारा रिले। जी हाँ फ्रेंड्स, रिले को चेकअप करने के लिए सबसे पहले हम मीटर को कंटिन्यूटी मोड पर सेट करेंगे और मीटर का दोनों तार लेकर रिले के दोनों पिन में हम लगाकर चेक करेंगे। अगर हमारा रिले में कंटिन्यूटी दिखा रहा है उस अवस्था में हम रिले को सही मानेंगे। यदि हमारे रिले में कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है तो उस अवस्था में हम रिले को ख़राब मानते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स फ्रेंड्स ऐसे करते हैं हम रिले का चेकिंग, यानी ख़राब है या सही है, ऐसे जानते हैं। और अगला है हमारा डोर स्विच। जी हाँ फ्रेंड्स, सबसे पहले मीटर को कंटिन्यूटी मोड पर सेट करेंगे और मीटर का दोनों तार लेकर डोर स्विच के दोनों पिन पे हम टच करेंगे। अगर कंटिन्यूटी हमारा शो कर रहा है तो उस अवस्था में हम डोर स्विच को सही मानते हैं। अगर हमारा कंटिन्यूटी नहीं दिखा रहा है इस अवस्था में हम डोर स्विच को ख़राब मानते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स फ्रेंड्स ये था हमारा फ्रिज में लगने वाले इलेक्ट्रिकल कंट्रोल डिवाइस और इसका चेकिंग। जी हाँ friends friends I hope video अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बेस्ट ऑफ लक।